नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने इस चैनल पर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज की इस वीडियो पर मैं बात करने वाला हूँ फ्री वाले DTH पर आने वाले एक प्रॉब्लम के बारे में। जैसा कि आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन पर signal क्वालिटी 30 परसेंट, बीस परसेंट, चालीस परसेंट इस प्रकार से अप डाउन कर रहा है। अगर आपका जो signal क्वालिटी है thirty percent, forty percent, fifty percent आ जाता है, फिर डाउन हो जाता है, तो दोस्तों ये जो फॉल्ट है आपके डिश एंटीना से नहीं है, तो आप अपने डिश को बिल्कुल भी ना घुमाएं। आपका जो फॉल्ट है तो आपके setupbox से होता है। आप इस फॉल्ट को किस प्रकार से ठीक कर सकते हैं, तो दोस्तों वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। आप इस फॉल्ट को बहुत ही आसानी से मिनटों में ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस फॉल्ट को ठीक करने के लिए आपको सबसे पहले तो इस प्रकार से एक छोटा सा बिजली का वायर का टुकड़ा लेना है और इसके अंदर कॉपर का वायर होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं मेरे पास यह एक बिजली का वायर का टुकड़ा है और यह जो फॉल्ट है, तो दोस्तों यह जो फॉल्ट है इस पावर सप्लाई के कारण ही अक्सर देखने को मिलता है। मैंने देखा है कई बार नया पावर सप्लाई लगा देने के बाद भी ऐसा प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो दोस्तों आपको क्या करना है जिससे कि आपका यह फॉल्ट ठीक हो सकता है। तो आप देख सकते हैं कि इस पावर सप्लाई पर यहाँ एक डायोड लगा हुआ है जिसका नंबर है फाइव थ्री डबल नाइन और यह दोस्तों DTH का सबसे सस्ता पावर सप्लाई है जो कि मार्केट में मिलता है और इस पर यह प्रॉब्लम जो है सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। तो आप दोस्तों इस पावर सप्लाई पर इस फॉल्ट को किस प्रकार से ठीक करेंगे, तो आपको इस वायर को लेने के बाद इसका जो एक पॉइंट है आपको इस डायोड के यहाँ आपको सोल्डिंग करना है। तो दोस्तों हम इस वायर को इस डायोड के इस पॉइंट पर सोल्डिंग कर लेंगे। आपको इस प्रकार से इस वायर का एक पॉइंट इस डायोड पर यहाँ कैथोड वाले पॉइंट पर सोल्डिंग कर लेना है। अब दोस्तों आपको इस दूसरे वाले पॉइंट को कहाँ सोल्डिंग करना है, तो आप देख सकते हैं यह DTH का मदरबोर्ड है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इस आईसी के इस सबसे ऊपर वाले पिन पर जो कि इसका 3.3 वोल्ट इनपुट वाला पिन है, आपको इस वायर को यहाँ सोल्डिंग करना है। तो दोस्तों हम यहाँ इसे सोल्डिंग करेंगे। तो आपको इस प्रकार से इस वायर को एक यहाँ सोल्डिंग कर देना है और दोस्तों आपको यहाँ सोल्डिंग कर देना है। इसके बाद आप देखेंगे कि आपका जो फॉल्ट है, तो दोस्तों आपका फॉल्ट इस प्रकार से ठीक हो सकता है। मैं आपको इस setupbox को चालू करके भी दोबारा से आपको दिखाता हूँ।
दोस्तों आप देख सकते हैं जो signal क्वालिटी है, इसके पहले 20 परसेंट, तीस परसेंट, फोर्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट के लगभग अप डाउन हो रहा था। अब दोस्तों आप देख सकते हैं जो signal क्वालिटी है 74 परसेंट में फिक्स हो चुका है। इस प्रकार से दोस्तों आप इस प्रकार के प्रॉब्लम को इस setupbox से मिनटों में बिना किसी खर्चे के इस प्रकार से आप ठीक कर सकते हैं। हो सकता है कि आपका जो प्रॉब्लम है तो सही हो जाए और अधिकतर जो प्रॉब्लम है इस प्रकार का आपका इस पावर सप्लाई के कारण ही होता है। अगर इस प्रकार का फॉल्ट आता है तो मार्केट में आजकल बहुत ही अच्छे अच्छे क्वालिटी के पावर सप्लाई भी आते हैं, जैसे कि आप चेंज करके इस फॉल्ट को ठीक कर सकते हैं। अगर दोस्तों यह जानकारी आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।